गाइज आज मैं आपको इस वीडियो में किसी भी whatsapp status को अपने गैलरी में download करने के बारे में बताने वाला हूं। पूरा कंप्लीट वीडियो बनाया हूं कैसे आप अपने गैलरी में whatsapp status को download कर सकते हैं। तो जैसे कि गाइज आप देख रहे हैं कि मैं व्हाट्सएप अकाउंट में अपने आ गया हूं, व्हाट्सएप application में आ गया हूं और यहीं से आपको कंप्लीट नॉलेज दूंगा कैसे आप download कर सकते हैं। तो सबसे पहले चैट पर क्लिक किया हूँ, उसके बाद सेकंड में ऑप्शन पर आपको स्टेटस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टेटस देखने को मिल जा रहे हैं। और गाइज यहाँ पर कंप्लीट सेटिंग भी बताऊंगा कैसे मैं download किया हूँ, कैसे download का ऑप्शन आ सकता है। जैसे गाइज मैं किसी भी whatsapp status को क्लिक करता हूँ, वहाँ पर देखता हूँ कैसा whatsapp status है। तो यहाँ पर देखिए गाइज ये वाला whatsapp status है, मैं इसको अपने गैलरी में download करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर साइड बार में देखेंगे तो आपको एक download का ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है। वहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो सेव टू गैलरी का यहाँ पर ऑप्शन दे देगा कि सेव टू गैलरी है। देखो यहाँ पर सेव टू गैलरी का ऑप्शन आ गया है। और गाइज आपको सबसे पहले गैलरी में भी दिखा देता हूँ या गैलरी में कैसे आ गया है। तो गाइज यहाँ पर देखिए आपको गैलरी में वाला ऑप्शन आ गया, मतलब ये फोटो आ गई है आपकी गैलरी में, आप इसको प्ले भी कर सकते हैं। तो गाइज चलिए आपको दिखा देता हूँ ये ऑप्शन मैंने कहाँ से लाया और उसके बाद गाइज कैसे आप भी ला सकते हैं, इसके लिए क्या-क्या करना होता है, कौन सा application आप यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। पहले application को यूज करने से पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद गाइज यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अकाउंट में जाना है। अकाउंट में जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पर सिक्योरिटी का भी ऑप्शन मिल जाता है। सिक्योरिटी के ऑप्शन में शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन को आपको अलाउ कर देना है, क्योंकि अगर आप application को, बहुत सारे application को भी download कर लेते हैं तो ये सिक्योरिटी का ऑप्शन अलाउ नहीं रहता, तो वहाँ पर आपका download का भी ऑप्शन हट सकता है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन भी दिख रहा है, नोटिफिकेशन को ऐसे रहने दीजिए। लेकिन गाइज साथ में आपको बता दूँ कि अकाउंट में जाने के बाद भी चैट के ऑप्शन पर भी जाना होगा, जहां पर download का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वहां पर download कर लीजिए। उसके बाद गैलरी में जाने के बाद आपको देखेंगे कि वह किसी भी whatsapp status को आप download कर सकते हैं। गाइस ये बता दूं कि ये जी बी व्हाट्सएप मैं यूज़ कर रहा हूं और आप भी जी बी व्हाट्सएप व्हाट्सएप यूज करके अपने किसी भी व्हाट्सएप को download कर सकते हैं, किसी भी whatsapp status को download कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक करें। धन्यवाद।